जापानीज कंपनी mitsubishi inverter और नॉन इन्वर्टर दोनों ही टाइप के एयर कंडीशनर बनाता है। इनके एसीज में आपको क्या क्या फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज देखने को मिलेगी और आखिर आपको इनके एसी किस कंडीशन में खरीदना चाहिए, इस बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। साथ ही आपको बताऊंगा प्रॉज एंड कॉन्स, जिससे कि दोस्तों आपको आसानी होगी इनके एसीज को अपने लिए परचेस करने में। Mitsubishi heavy duty air conditioner के बारे में इंफॉर्मेशन देने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि काफ़ी सारे लोग बिना सोचे समझे सेल्समैन की बातों में आकर अपने लिए एक रॉन्ग एसी खरीद लेते हैं, क्योंकि उन्हें कोई भी आइडिया नहीं होता है कि आखिर उनके रूम साइज के हिसाब से उन्हें कितने टन का एसी खरीदना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो की स्क्रीन पर एक चार्ट के द्वारा मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है जहां पर रूम साइज के हिसाब से एसी के टन की साइज भी दी है। तो आप इस वीडियो को पॉज करें और अपने रूम साइज के हिसाब से एक सही कैपेसिटी का एसी चूज करें। लेकिन आप और भी जानना चाहते हैं कि एयर कंडीशनर में अलग अलग स्टार रेटिंग के मॉडल आते हैं, जैसे कि थ्री स्टार, फोर स्टार या फिर फाइव स्टार, तो आपको कितने रेटिंग का एसी खरीदना चाहिए जिससे कि एसी से अच्छी कूलिंग के साथ साथ आप पावर सेविंग भी कर पाएं। एसी खरीदें तो कौन सा खरीदें, इन्वर्टर या फिर एक नॉन इन्वर्टर। तो दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर आपको हमारे चैनल पर एक complete AC buying guide video मिलेगा। इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एयर कंडीशनर खरीदने से पहले आपको ये वीडियो एक बार जरूर देखना चाहिए। जैसे कि दोस्तों शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि इस वीडियो में मैं आपको mitsubishi के इन्वर्टर स्प्लिट एयर कंडीशनर और नॉन इन्वर्टर एयर कंडीशनर दोनों के ही बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों इन्वर्टर स्प्लिट एयर कंडीशनर में हमने 1.65 Ton 5 Star model को कंसिडर किया है, जबकि नॉन इन्वर्टर एयर कंडीशनर में हमने 1.6 Ton 3 Star model को कंसिडर किया है। दोस्तों इन दोनों ही एसी में काफ़ी सारे फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज आपको कॉमन मिल जाती है, जैसे कि रेफ्रिजरेंट गैस आपको आर बत्तीस मिलेगी, वहीं कूलिंग कॉइल्स और कंडेंसर कॉइल्स में दोस्तों इन दोनों ही मॉडल में 100% कॉपर का यूज किया हुआ देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों इन दोनों ही एयर कंडीशनर में आपको 17 मीटर यहाँ पर लॉन्ग एयर थ्रो देखने को मिलता है, यानी कि आपको दूर तक एक अच्छी एयर डिलीवरी मिलेगी, जिससे कि आपका रूम फास्ट कूल हो जाएगा। वहीं दोस्तों आपको सेल्फ डायग्नोसिस का फीचर दोनों ही मॉडल में मिलेगा। इसके अलावा आपको दोस्तों थ्री डी यहाँ पर एयर फ्लो देखने को मिल जाता है, वो भी ऑटोमेटिकली स्विंग के साथ में, यानी कि तीन अलग अलग डायरेक्शन में दोस्तों आपके रूम में एयर सर्कुलेट होगी, जिससे कि आपका रूम दोस्तों फास्ट कूल होगा। वहीं दोस्तों एयर फिल्ट्रेशन में आपको एंजाइम प्लस सोलर फिल्टर मिल जाता है और एंटी बैक्टीरियल फिल्टर भी मिल जाता है। और दोस्तों ये फिल्टर डस्ट पार्टिकल को क्लीन करके आपको हेल्दी और फ्रेश एयर प्रोवाइड करता है। दोस्तों कॉमन फीचर्स के बाद अब हम Mitsubishi heavy duty 1.65 ton 5 star inverter split air conditioner के डिफरेंट फीचर्स के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देना शुरू करता है। बात करें कूलिंग कैपेसिटी की, तो दोस्तों इस मॉडल में आपको 5825 वॉट की यहाँ पर 100% कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी और एक्चुअल टन के हिसाब से दोस्तों ये एसी आपको 1.65 टन का ही मिलेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि दोस्तों इस एसी में आपको मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी 6900 वॉट की मिल जाती है। और दोस्तों इस एसी में आपको इंडोर यूनिट 16 केजी का यहाँ पर हेवी मिलेगा, जबकि आउटडोर यूनिट आपको यहाँ पर 30.6 केजी का मिल जाता है। यानी कि कवरेज एरिया दोस्तों आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगा। अगर आपका रूम दोस्तों 240 स्क्वायर फुट तक का है और प्रॉपर एयर सील्ड है तो दोस्तों इस एरिया में ये एसी आपको बहुत अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग प्रोवाइड करेगा। वहीं दोस्तों इस एसी में आपको 5.70 की आईसीआर वैल्यू मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यानी कि दोस्तों अच्छी कूलिंग के साथ साथ इस एसी से आप पावर सेविंग भी कर पाएंगे। वहीं नॉइस लेवल की बात करें तो इस मॉडल में मैक्सिमम नॉइस लेवल आपको 46 डेसिबल का मिल जाता है। वहीं दोस्तों मिनिमम नॉइस लेवल आपको 31 डेसिबल का मिलता है। इस एयर कंडीशनर में दोस्तों आपको डीसी इन्वर्टर रोटरी कंप्रेसर मिलता है, जो कि पावर सेविंग के साथ साथ दोस्तों एक्सट्रीम यानी कि बहुत ज्यादा गर्मी पड़ने पर भी आपको बहुत अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग प्रोवाइड करेगा। इस एसी में दोस्तों आपको जो इंडोर यूनिट मिलता है वो एलिगेंट और ट्रिमलेस डिजाइन के साथ मिलेगा, यानी कि एक अच्छे लुक्स के साथ आपको मिल जाता है। वहीं वारंटी की बात करें तो इस एसी पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलती है, पाँच साल की पीसीबी और दस साल की कंप्रेसर पर। अगर आप इस एसी को अपने लिए खरीदना चाहते हैं तो फिलहाल इसकी करंट प्राइस है दोस्तों sixty seven thousand five hundred ninety rupees, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक दी है दोस्तों मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। दोस्तों अगर आपको ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल होता है और अगर आप उसे वहां से परचेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप अपने नियरेस्ट डीलर पर विजिट करें और वहां पर दोस्तों सारी इन्फॉर्मेशन लेने के बाद ही इस मॉडल को परचेस करें, क्योंकि आफ्टर सेल सर्विसेज ध्यान रखिएगा कि जिस किसी भी पॉइंट ऑफ कंसर्न से आप परचेस करेंगे वहीं से आपको मिलेगी। इन्वर्टर स्प्लिट एयर कंडीशनर के बाद अब हम mitsubishi के 1.6 ton 3 star non inverter split air conditioner के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देना शुरू करता है। तो दोस्तों इस मॉडल में आपको पाँच हज़ार छह सौ पैंसठ वॉट की यहाँ पर 100% कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी और एक्चुअल टन के हिसाब से ये एसी आपको 1.61 टन का मिलेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि इस एसी में आपको 5950 वॉट की यहाँ पर मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी मिल जाती है। इस एसी में दोस्तों आपको 16 केजी यानी कि 16 केजी का हेवी इंडोर यूनिट मिलेगा। वहीं दोस्तों आपको 36 केजी का ही हेवी आउटडोर यूनिट भी इस मॉडल में मिलता है। और ये एसी दोस्तों अप टू 240 स्क्वायर फीट तक के एरिया में आपको बहुत अच्छी नॉन स्टॉप कूलिंग प्रोवाइड करेगा। इस मॉडल में आपको 3.99 की यहाँ पर आईसर वैल्यू मिल जाती है और दोस्तों नॉइस लेवल आपको 40 डेसिबल का मिलता है। इस एसी में दोस्तों आपको यहाँ पर फिक्स स्पीड रोटरी कंप्रेसर मिलेगा, जो कि दोस्तों एक्सट्रीम गर्मी पड़ने पर भी आपको बहुत अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग प्रोवाइड करेगा। वहीं वारंटी की बात करें तो एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर आपको वारंटी मिल जाती है और पाँच साल की कंप्रेसर पर। और अगर आप इस एसी को अपने लिए खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों फिलहाल इसकी करंट प्राइस है इकसठ हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपए। अब बात करते हैं दोस्तों mitsubishi के इन दोनों ही एयर कंडीशनर के प्रॉज एंड कॉन्स की। तो दोस्तों काफी सारे कॉमन आपको जो है वो कमियां यानी कि कॉन्स देखने को मिलेंगे, लेकिन एक कमी आपको इन्वर्टर एसी में थोड़ी सी अलग से देखने को मिलती है, जिससे कि दोस्तों मार्केट में आपने कॉम्पिटिटर ब्रांड के एसी देखने होंगे जिसमें आपको इन्वर्टर स्प्लिट एयर कंडीशनर में खासकर कन्वर्टेबल कूलिंग मोड्स का फीचर मिलता है। तो ये फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज आपको mitsubishi के इन्वर्टर स्प्लिट एयर कंडीशनर में नहीं देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों इन नॉन इन्वर्टर और इन्वर्टर एयर कंडीशनर में कॉमन प्रॉब्लम यानी कि कॉमन कमियां क्या है तो वो मैं आपको बता दूं कि दोस्तों इनके एसी हार्ड टू बाय और हार्ड टू मेंटेन है, यानी कि प्राइस में आपको काफ़ी महंगे ही देखने को मिलेंगे।
कंपेयर टू दोस्तों जो normal air conditioner models market में आता है। और वहीं दोस्तों आफ्टर सेल सर्विसेज की अगर मैं बात करूं तो काफ़ी सारी स्ट्रगल आपको करनी पड़ सकती है। वैसे तो दोस्तों इनकी मशीनें आसानी से ख़राब नहीं होती, सालों साल आपको अच्छी सर्विसेज देती हैं, लेकिन अगर एक बार ख़राब हो गई तो दोस्तों इंडिया में इतने अच्छे स्किल्ड टेक्नीशियन नहीं है जो कि इन मशीन्स को आसानी से समझ पाएँ। तो दोस्तों आप इन्हें वहीं से बाई कीजिएगा जहां पर दोस्तों आपको आफ्टर सेल सर्विसेज का एश्योरेंस जो है वो डीलर की ओर से या फिर ऑनलाइन भी अगर आप किसी प्लेटफॉर्म पर परचेस कर रहे हैं तो वहां से आपको प्रॉपर सपोर्ट मिल सके। तो दोस्तों ये आपको कॉमन कमियां देखने को मिलेगी इन दोनों ही एसी में। वहीं दोस्तों एक और कमी है, वो ये है कि दोस्तों आपको नॉर्मली अदर ब्रांड के एसीज में तीन मीटर कॉपर पाइप और केबल मिल जाता है, लेकिन mitsubishi ये आपको ऑफर नहीं करता, यानी कि हर एक चीज़ का चार्जेस जो है वो आपको कंपनी को अलग से देना पड़ेगा। और नॉर्मली दोस्तों 300 से लेकर 350 पर फीट तक दोस्तों कंपनी आपसे चार्ज करती है। वहीं अगर मैं फ़ायदों की बात करूं तो फ़ायदे काफ़ी सारे हैं दोस्तों। इनके एयर कंडीशनर कूलिंग एफिशिएंट है, जो कि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने पर भी आपको कूलिंग के मामले में कोई भी प्रॉब्लम प्रोवाइड नहीं करता है। यानी कि नॉर्मली इनके कंप्रेसर जो दोस्तों आसानी से ट्रिप नहीं होता है, लगातार काम करते रहता है और कूलिंग का परफॉर्मेंस आपको काफ़ी बढ़िया प्रोवाइड करता है। साथ ही दोस्तों सारे बेसिक रिक्वायर्ड फीचर भी मिल जाता है, जिससे कि आपको सारे मोड्स मिल जाएंगे, जैसे कि ड्राई मोड, स्लीप मोड या फिर टाइमर ऑन, टाइमर ऑफ, ये सारे बेसिक फीचर इनकी एसीज में आपको देखने को मिलता है। दोस्तों हम कोई भी वीडियो ऐसे नहीं बनाते हैं, पहले हम ग्राउंड लेवल पर जाते हैं, रिसर्च करते हैं, मेहनत करते हैं और एक्सपीरियंस करते हैं, फिर आपके लिए एक वीडियो प्रिपेयर करता है ताकि आपको मदद हो अपने लिए एक बेस्ट प्रोडक्ट को चूज करने में। ऐसे में दोस्तों मेरी केवल आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस वीडियो को प्यार दें, यानी कि लाइक करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों आप हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही खरीदें, आपको वहां पर बैंक के क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के ऊपर कैशबैक ऑफर्स मिल जाएंगे। और अगर आप हमारी एफिलिएट लिंक से अगर खरीद लेते हैं तो दोस्तों आपके प्रोडक्ट की प्राइस तो वही रहेगी, लेकिन आप इनडायरेक्टली हमारे चैनल की काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियली हेल्प कर देंगे। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें। तो दोस्तों ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन mitsubishi के इन्वर्टर स्प्लिट एयर कंडीशनर और नॉन इन्वर्टर एयर कंडीशनर के बारे में। दोस्तों अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए, मैं आपके सवालों का रिप्लाई आपको ज़रूर करूंगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।